इस कहानी में कालू कववा अपने परिवार के साथ रहता था कालू अपनी पतनी संदरी के साथ और अपने दो बच्चों के साथ रहता था वो दोनों अपने जीवन में बहुत खुश थे उन्हें किसी चीज की कमी नहीं थी एक दिन सुंद्री कवी कालू से कहती है कालू जी मैं दोनों बच्चों को उड़ना सिकाना चाहती हूँ मैं इन्हें बाहर ले जा रही हूँ नहीं सुंद्री अभी हमारे बच्चे बहुर छोटे है वो अभी उड़ना नहीं सिख पायेंगे और कुछ दिनों के बाद तुम इन उड़ाना सिखाओ अभी तुम इन दोनों को खिलाओ पिलाओ तंदरुस्त करो मेरे बच्चे तंदरुस्त है कालू जी ये कवे है कवे अगर अभी उड़ना नहीं सीखेंगे तो कब सीखेंगे मैं तो इन्हें ले जा रही हूँ जैसी तुमारी इच्चा सुंदरी मगर बच्चों का ध्यान भी रखना अगर वो अपने उड़ान नहीं भर पाये तो उन्हें आपस ले आ जाना ठीक है कालू जी तो मैं चलती हूँ ऐसा कहकर सुंदरी कवे अपने दोनों बच्चों को उड़ना सिकाने के लिए घर से बाहर ले जाती है बच्चों तुम इस पेट से छलांग लगाओ और जोरों से अपने दोनों पंकों को फरफराओ फिर तुम उड़ना सीख जाओगे नहीं नहीं ममा मुझे डर लग रहा है मैं यहां से छलांग नहीं लगाओंगा अगर तुम दरोगे तो कभी उड़ नहीं पाओगे अब उड़ो, कोशिश दो करो, खूदो नहीं ममा मुझे डर लग रहा है मगर सुन्द्री कभी उड़ने बच्चों की कोई बात नहीं मानती मैं कुछ भी सुनना नहीं चाहती तुम कोशिश करते हो या नहीं अगर तुम दोनों कोशिश ही नहीं करोगे तो उड़ के से पाओगे अगर तुम दोनों नहीं उड़े तो मैं तुम दोनों को यहीं पर छोड़कर चली जाओंगी नहीं नहीं ममा, हम उड़ने की कोशिश करते हैं ममा हमें उड़ा नहीं जा रहा है ममा हमें बचाओ, ममा हमें बचाओ मगर सुन्दरी के बच्चे उड़ नहीं पाते और देखते ही देखते, वो दोनों नीचे जमीन पर गिर जाते हैं और वो दोनों बच्चे घबरा कर वही पर मर जाते हैं मेरे बच्चे ये सब मेरी वजल से हुआ है मैं बहुत बुरी मा हूँ मेरे प्यारे बच्चे मुझे ये बात कालू को बतानी होगी सुन्द्री कवी रोते रोते कालू कवे के पास जाती है कालू जी मैं बच्चों को उड़ना सिखा रही थी हमारे बच्चे उड़ नहीं पाए और नीचे गिर गए और हमारे बच्चे मर गए कालू जी मर गए कालू कवा उड़ते उड़ते अपने बच्चों के पास जाता है ये क्या हो गया मेरे बच्चों के साथ ये सब तुमारी वज़े से हुआ है सुन्दरी मैंने तुमें पहले ही कहा था की हमारे बच्चे अभी छोटे है मगर तुम मुझे ही चुप करा कर उने हाँ पर ले आई अब देखो क्या हो गया हमारे बच्चे मर गए सुन्दरी हमारे बच्चे मर गए इसके लिए मैं तुमें कभी माप नहीं करूंगा सुन्दरी मुझे तुमारे साथ नहीं रहना है मैं तुमें छोड़कर जा रहा हूँ खबरदार जो मुझे रोखने की कोशिश की तो ऐसा कहकर कालू कवा सुन्दरी को छोड़ कर वहां से दूर चला जाता है अब मैं अकेले हो गई हूँ कालू भी मुझे छोड़ कर चला गया मेरे बच्चे भी मुझे छोड़ कर चले गए अब मैं क्या गुरू अगर मेरे बच्चे इस जंगल में मरे हैं तो मैं इस जंगल में भी किसी बच्चों को रहने नहीं दूँगी सब बच्चों को मार दूँगी सब को मरना होगा सुन्दरी कवी अपने बच्चों को तो पहले ही खोच की थी फिर कालू भी सुन्दरी को छोड़ कर चला जाता है ये सदमा सुन्दरी बरदाश नहीं कर पाई और वो फैसला कर लेती है कि इस जंगल के सारे बच्चों को वो मार डालेगी सुन्दरी कवी अब जंगल में किसी से भी बात नहीं करती थी वो तो बस बत्चों को मारने के लिए ही भार निकलती थी एक दिन सारे जंगल के पक्षिया इकटे होकर बाते करते हैं चुडिया बहन हमारे जंगल के सभी बत्चों को ना जाने कौन मारा है हाँ कबूतर तुम ठीक कह रहे हो हर दिन कोई ना कोई बच्चा मरता ही जा रहा है हमारे जंगल में अगर हमें पता चल जाएं कि वो खूनी कौन है तो हम उसे छोड़ेंगे नहीं दूसरी तरफ संद्री कलवी मन ही मन सोच रही थी आखिर में कब तक बच्चों को धूंड धूंड कर मारती रहोगी मुझे कुछ ऐसा करना होगा कि पक्षिया दर के मारे बच्चा ही ना पैदा करें रात होने के बाद जंगल के पक्षियों के गोसले में जाकर ही उनके बच्चों को मार देती हो देखते ही देखते रात भी हो जाती है फिर संद्री कवी कबूतर के घट जाती है अरे कबूतर और उसकी पतनी कितने आराम से सो रहे हैं अपने बच्चों के साथ सोई रहे कबूतर मेरा काम बड़ी आसानी से हो जाएगा बेचारे बच्चों को मार दूगी फिर संद्री कवी बही पर कबूतर के बच्चों को अपने चोज से वार कर देती हैं जिससे वो बच्चे मर जाते हैं और सुन्द्री कवी उन बच्चों को मार कर अपने घर वापत आ जाती है फिर अगली सुबह भी हो जाती है मेरे बच्चों को किसे ने मार दिया इन बच्चों ने किसी का क्या पिगाड़ा है मेरे बच्चे तो अभी उड़ना भी नहीं जानते संभालो अपने आपको लूसी बहन हिम्मत रखो हम उस कातल को छोड़ेंगे नहीं कबूतर और लिसा कबूतर को रोते देख सुन्द्री कवी बहुत खुश हो जाती है जब दूसरों के बच्चो को में उड़ते देखती हूँ तो मेरा खून खौल उड़ता है आज से मैं हर रोज रात को चुप चाप बच्चो को मार दिया करूंगी फिर देखते ही देखते रात हो जाती है सुन्द्री कवी इस बार तोते के घर जाती है और तोते के बच्चो को मार कर वहां से चली जाती है इसी तरह से सुन्द्री कवी जंगल के किसी ना किसी पक्षी के बच्चो को मार देती थी किसी तरह से सुन्द्री कवी बुलबुल के बच्चो को भी मार देती है और रानी चीडिया के बच्चों को भी मार देती है कबूतर भाईया हमारी जंगल के सभी बच्चों को तो उस कातिल ने मार दिया है अब हम उस खोनी को कैसे ढूडेंगे हमारे बच्चों को उसने मार दिया अरे पक्षिया अब बहुत हो गया इस खोनी का अत्याचार हर रोज एक एक करके हमारे बच्चों को चुन चुन कर मार रहा है ये खोनी हम उसे छोड़ेंगे नहीं कुछ करना तो पड़ेगा हाँ मेरे पास एक प्लैन है जिसे हमें पता भी चल जाएगा कि वो खोनी कौन है और उस खोनी को सजा भी मिल जाएगा तो बताओ बताओ बुल-बुल तो सुनो सब पक्षियों हम चील के बच्चों को अगवा करके एक पेड़ के ऊपर छोड़ देंगे और रात होने के बाद चील को पता देंगे कि उसके बच्चे कहां पर है फिर वो खोनी और चील आमने सामने होंगे हाँ हाँ ये प्ल्यान तो बिल्कुल ठीक है फिर सभी पक्षिया चील पर नजर रखते हैं जब चील अपने घोसले से बाहर निकलती है तो इस अभी पक्षिया मिलकर चील के बच्चों को अगवा कर लेते हैं जल्दी चलो पक्षियो अगर चील ने हमें यहाँ पर देख लिया तो हमारा डिनर कर लेगी कबूतर भाईया वो देखें उस पेड़ पर एक खाली घोसला है हम इन बच्चों को वही पर छोड़ देते हैं हाँ हाँ तो चलो उसी पेड़ पर छोड़ देते हैं फिर वो पक्षिया उन चील के बच्चों को उस गोसले में छोड़ कर वहां से चली जाते हैं फिर देखते ही देखते रात भी हो जाती हैं सुन्द्री कव्वी अपने गोसले से पहार निकलती हैं दूसरी तरफ जंगल की सभी पक्षिया चील से कहते हैं चील दीदी, क्या आप अपने बच्चों को धूंड रही है? हाँ हाँ, मेरे बच्चे शाम से गायब है, उन्हें तो उड़ना भी नहीं आता, ना जाने इस जंगल में इतनी हिम्मत इसमें आ गई है, जो चील के बच्चों को अगवा कर ले, अगर वो मेरे हाथ लग जाये तो उसे छोड़ूंगी नहीं चील दीदी, जब शाम को हम सभी बख्षियां भोजन धूंड कर अपने गोसले में वापस जा रहे थे, तो हमारी नजर आपके बच्चों पर पड़ी, मगर हम ये नहीं जानते थे कि आपके बच्चे अगवा हो गए हैं कहा देखा है तुमने मेरे बच्चों को? आम के पेड़ के उपर देखा था चील दीदी, मैं अभी जाती हूँ मेरे बच्चों के पास, ना जाने वो ठीक होंगी या नहीं ऐसा कहकर चील वहां से उड़ती हैं, दूसरी तरफ सुन्दरी कवी की नजर उन्नने चील के बच्चों पर पड़ जाती हैं अरे ये तो चील के बच्चे हैं, और चील भी अपने घोसले में नहीं है, आज तो मैं चील के बच्चों को मार ही डालूँगी ऐसा कहकर सुन्दरी कवी उन्नने बच्चों पर वार करने ही वाली थी, कि वहां पर चील आ जाती हैं रुकजा कवी, तेरी इतनी हिम्मद की तो मेरे बच्चों को मार रही हैं, आज तो तू जिन्दा नहीं बचेगी ऐसा कहकर चील सुन्दरी पर वार कर देती हैं, और सुन्दरी कवी को मार डालती हैं वही पास के पेड़ पर छुप कर देख रहे थे जंगल के सारे पक्षियां अरी सुन्दरी बहन ही खोनी है, जो हमारे बच्चों को मार दिया है उसने सुन्दरी बहन को जराबी दया नहीं आई हमारे बच्चों को मारते हुए अरी ये सुन्दरी पागल हो गए है, जब से इसके बच्चे मर गए है तभी से इसकी दीमाल खराब है मैंने सुना है कालु कववा भी से छोड़ कर चला गया है मर जाने दो इस सुन्दरी को, अच्छा हुआ मर गई अगर जिंदा होती तो शायद एक एक करके हम सभी पक्षियों को मार डालती और इस जंगल को शमशान घाट बना देती हमारा कालु कववा इस कहानी में अपनी पतनी सुन्दरी कववी का जोरु का दुलाम बन गया है चलिए देखते हैं उस जंगल में कालु कववा अपनी पतनी सुन्दरी कववी के साथ रहता था कालु कववा तो अपनी पतनी को देख कर ही दरता था कालु कववा अपनी पतनी की सारी बात मानता था और सारे घर के काम भी करता था तो इस कववे को हम सब क्या कहते हैं जोरू का गुलाम हर रोज भोजन भी कालू कववा ही लाया करता था सुन्दरी तो बस आराम ही आराम करती थी एक दिन कालू कववे के दोस्त कबूतर और तोता कालू कववे के बारे में बात कर रहे थे तोते भाई क्या तुमें पता है हमारा कालू जोरू का गुलाम बन गया है हर वक्त अपनी पत्नी की सेवा करता ही रहता है अरे कबूतर ये सब तो ठीक है मैंने तो सुना है कि सुन्द्री भेन कालू को मारती भी है बेचारा कालु कववा, उसकी तो किस्मत ही खराब है, जो कालु कववे को इतनी जालिम पत्नी जो मिली बेचारा कालू कववा, सुन्द्री तो उसे हर बात पर टोकती है और सुन्दे में आया है कि कालू को मारे बिना सुन्द्री को नींद भी नहीं आती है पतनी के रूप में डायन मिली है हमारे कालू को हाँ हाँ, बेचारा एक डायन से शादी कर बेटा है मैं तो कालू कवेले घर के आसपास भी नहीं भटता क्या पता सुंजरी हमें भी मारें लग जाए हम भी तो कालू के दोस्त है दूसरी तरफ कालू कवपा जो अपनी पतनी की सेवा कर रहा था कालू तुम्हारे पंग मर गए है क्या जो तुम इतना कम अपना पंक चला रहे हो देखो तो सही गर्मी की वजह से मैं कितनी पानी पानी हो रही हूँ सुन्जरी तुम्हें हवा दे दे कर मेरे पंक में दर्द होने लगा है आकिर मैं भी तुम्हारी तरह एक पक्षी हूँ अरे कालू डायलोग तो बहुत अच्चा था कहा से सीखा तुम मेरे दर्द का मजाक उड़ा रही हो मजाक उड़ा रही हो अगर तुम्हें जंगल में बीच सडक पर जाडू से मारूंगी तो मजाक भी उड़ेगा और तुम्हारा एक पंक भी तूटेगा अरे सुन्द्री तुम इतना गुर्सा क्यों हो रही हो मैं तो बस मजा कर रहा था मेरे पंक तो पत्तर जैसे है ठीक है ठीक है तो चलावो अपना पंका मुझे नेदार ही है कालू कव्वा मन ही मन सोचता है अगर मुझे मोका मिला यहां से भागने का तो मैं पहले भाग जाओंगा यहां से पिर लानी चीरिया सुन्द्री के पास आती है सुन्द्री अगर तुम भूरा ना मानो तो मैं तुम्हें कालू भाईया के बारे में कुछ बताने आई हो कालू के भारे में बात बताओ बताओ क्या किया है उसने मैंने सुना है कि तुम कालू के साथ बहुत भुरा विवहार कर रही हो और तो और बात बात पर टोक भी रही हो और मार भी रही हो क्या तुमने कही सुना है सुन्दरी एक पतनी अपने पती को मारते हुए अब तो ए बात सारे जंगल में फहल चुकी है सुन्दरी इस सब में तुम्हारा ही तो नाम बदनाम हो रहा है सुदर जाओ सुन्दरी अपने पती को इज़त दो शिडिया भहन जो तुमने सुना है वो सही सुना है मुझे सुन्दरी मारती है और घर के सारे काम मुझे ही करवाती है बस करो कालू जी अगर एक शब्द भी बोले तो मेरा जाडू बोलने लग जाएगा और हा रानी चिडिया ये हमारे पती पतनी के बीच की बात है तु मुझे मत सिका की पतियों को मारना नहीं चाहिए उन्हें इज़द देनी चाहिए चिडिया अगर तुम यहां से नहीं गई तो कालू के साथ जाडू लेकर मैं तुझे भी मारूंगी जाती है या लू जाडू संद्री कवी की बाते सुनकर रानी चिडिया वाहा से चली जाती है कालू चिडिया के सामने तो तुम्हारी जबान कैची जैसी चल रही थी अब करो मेरी बुराई चलो शुरू करो मैं भी सुनना चाहती हूँ मैंने तो तुम्हारी कोई बुराई ही नहीं की मेरी बुराई नहीं कर रहे थे, जूट कह रहे हो, सामने ही जूट कह रहे हो, तो पीछे कितनी बात जूट बोला होगा तुमने, तुम्हे तो मैं अभी सबक सिकाती हो सुन्द्री कव्वी कालू कव्वे को जाडू लेकर मारने लग जाती है सुन्द्री मुझे मत मारो, मैं आगे से किसी को भी कुछ नहीं कहूंगा, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो और मुझे माफ कर दो सुन्द्री, प्लीज आज तो छोड रही हूँ तुम्हें, आइंदा मेरी बुराई किसी भी पक्षी के सामने किया तो मैं तुझे मार डालूगी बेचारा कालू कव्वा सुन्धरी के हाटों से मार खाकर बहुत ज्यादा डर जाता है इसी तरह से कुछ दिन बीट जाते हैं एक दिन सुबह कालू कव्वा भोजन के तलाश में निकला था कालू कव्वे को वहाँ पर उसका दोस तोता मिल जाता है अरे कालू कव्वे, तुम्हें देके तो कितने दिन हो गए क्या हाल बना दिया है तुमारा सुन्धरी बहन ने कालू कव्वे सुना है अब तो सुन्धरी बहन तुमको मारनी भी लगी है हर समय काम काम ही करवाती है तुमारी ये हालत मुझे देकी नहीं जा रही है मेरे पास एक प्यान है तुमारे लिए क्या प्यान है तोते जल्ली बताओ कालु कव्वे मेरा एक दोस था उसकी पत्नी भी सुन्जरी कव्वी जैसी ही थी वो मेरे दोस को भहुत मारती थी और तो और उसने भी मेरे दोस को नोकर बना दिया था मेरे दोस ने अपनी पत्नी से तंग आकर दूसरी शादी कर ली और पहली पत्नी को छोड़ दिया अब ओ अपनी जीवन में बहुत कुष है मैं तो कहता हूँ तुम भी दूसरी कव्वी से शादी कर लो फिर तुमारे जीवन में भी कुषिया आ जाएंगे शादी हो जाने के अरे वाद तोते भाया क्या प्ल्यान बताया है तुमने मैं दुसरी शादी करने के लिए तैयार हूँ बस मुझे सुझरी से चुड़कारा मिल जाए मगर तोते मैं पहले सी शादी शुदा हूँ मुझसे कौन शादी करेगा मैं ये कवी को जानता हूँ वो दिखने में तो बहुत सुंदर है अगर मैं उसे कहूँगा कि वो तुमसे शादी कर ले वो जरूर तुमसे शादी कर लेगी अभी मैं चलता हूँ कालू कल मैं इसी समय उस कवी को यहाँ पर ले आओंगा तुम भी इसी समय यहाँ पर आ जाना ऐसा कहकर वो तोता वहाँ से चला जाता है और कालू कववा भी भोजन लेकर सुन्द्री कवी के पास चला जाता है कालू, तुम्हारा चहरा इतना खिला-खिला क्यों है? बड़े खुश लग रहे हो, क्या बात है? कुछ भी नहीं तुम्हें देख कर तो लगता है, तुम्हारे दिमाग में कुछ तो किचडी पक रही है नहीं सुन्जरी, कोई बात नहीं है मैं क्या किचडी पकाऊंगा? हर दिन तो तुम मेरा ही किचडी बनाती हो कालू, तुम ना कौमेरी कवे हो मगर एक बात तो तुम्हें सही कहा है कि हर रोज में तुम्हारा किचडी बनाती हो मुझे तुम्हारा किचडी बनाने में बहुत मचा आता है अगली सुबह तोटा गोरी कवी को लेकर कालू कवे के पास आता है कालू कवा गोरी कवी को देखर खुशो जाता है यार कालू यही है वो कवी इसका नाम गोरी कवी है इसके बारे में मैंने तुमको कल बताया था ना हाँ हाँ तोते गोरी जी तो सच में बहुत सुन्दर है आप भी कालू जी आपकी बारे में तोती भाईया ने मुझे सब कुछ बताया है वो सब जानते हुए भी मैं आपसे शादी करना चाहती हो आप सुन्दर भी हो और सुन्दर के साथ साथ बहुत अच्छी भी हो मैं भी आप से शादी करने के लिए तैयार हूँ मैंने कहा ता ना कालू तुमें, मेरी दोस्त तुमसे शादी करने के लिए मान जाएगी हाँ हाँ यार, तुमारा भहुत भहुत शुक्रिया फिर जंगल के सारे पक्षिया भी आ जाते हैं अरे तुम सब यहां क्या कर रहे हो इन सब को यही मैंने ही बुलाया है आकिर सभी को पता चलना चाहिए कि कालू की दुश्री शादी हो रही है आपका फैसला बिलकुल सही है कालू भईया उस रिष्टे का क्या मतलब जिसमें प्यार ना हो, इज़त ना हो और एक पतनी पती को मारे इससे तो अच्छा है कि आप गोरी कव्वे से शादी कर ले हमारी गोरी बहर बहुत अच्छी है हाँ कालू तुमने बिलकुल ठीक सोचा है उस डायन को छुडने के बारे में हम सब पक्षियां तेरे साथ है फिर अगले दिन जंगल के सभी पक्षियां सजदज के कालू कव्वे की शादी में जा रहे थे अरे तुम सभी पक्षियां सजदज कर कहा जा रहे हो क्या जंगल में किसी की शादी हो रही है हाँ संद्री बहन जंगल में शादी हो रही है किसकी शादी हो रही है चिडिया और मुझे पता भी नहीं हमारे कालू भीया की दूसरी शादी हो रही है सुन्द्री बहन अपनी जबान संभाल कर बात कर चिडिया वरना तेरा ये जबान जला दूँगी मैं सच कह रही हूँ सुन्दरी बेहन आप इतना चलुम करती हैं कालू भीया पर वो आप से तंग आ गए थे और उन्होंने फैसला कर लिया कि वो दूसरी शादी कर ही लेंगे कालू ऐसा नहीं कर सकता हमारा तो लव मैरिज हुआ था अब वो मुझे छोड़कर दूसरी शादी कैसे कर सकता है आपका लव मैरिज हुआ है ना सुन्दरी बेहन तो आप मुझे पताएए वो कौन सी पतनी है जो अपने पती को सुभशे शाम तक सिर्फ काम काम ही करवाती है और ऐसी कौन सी पतनी है जो अपने पती को हर रोज जाडू से मारती है मुझे से बहुत बड़ी गर्ती हो गई चीरिया मुझे माफ कर दो मैं सच में कालू से बहुत प्यार करती हूँ मैं उनके बीना रह नहीं सकती मुझे उनसे बात करनी है प्लीज मुझे उनके पास ले चलो चीरिया मैं तुम्हारे पैर परती हूँ ठीक है सुन्दरी बहन चलिए मेरे साथ दूसरी तरफ कालू कवा और गोरी कवी सजदच के शादी के मंदब पर जाही रहे थे कि सुन्दरी कवी वहाँ आ जाती है कालू यह तुम क्या कर रहे हो हमने तो एक दूसरे से प्यार करके शादी की थी ना तो फिर ए तुम इस तरह से छोड़ कर दूसरी शादी कर रहे हो क्या तरू सुन्दरी पहले जैसा प्यार अभी कहा है हमारे बीच में तुम तो मुझे हर रोज मारती रहती हो मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ कालू मैं आपके बिना रह नहीं सकती मैं आपसे वादा करती हूँ कि मैं आपको कभी नहीं मारूँगी कभी नहीं डाटूँगी अगर आपने इस कवी से शादी कर लिया तो मैं उसी मंटब पर मर जाओंगी मुझे माफ कर दो कालू मैं तुम्हारे पैर पड़ती हूँ मैंने तुम्हे माफ कर दिया सुन्दरी मगर मैंने भी इस कवी से वादा किया है कि मैं इस कवी से शादी करूँगा नहीं नहीं कालू ऐसा मत कहों मैं तुम पर कभी हाथ नहीं उटाऊंगी जैसे तुम कहोगे मैं वैसा ही करूँगी हर रोज बोजन भी मैं ही लाओंगी बस तुम इशादी तोड़ दो बस इशादी रोक दो कालू रोक दो नहीं नहीं सुन्दरी मैं ऐसा नहीं कर सकता तुम गोरी कवी की चिंटा मत करो कालू, मैं गोरी के लिए एक अच्छा रिष्टा धूंदूंगी, मैं खुद उसकी शादी करवा दूंगी मैं आपसे शादी नहीं करूंगी कालू जी, देखिए संद्री बहन को, वो तुम से बहुत प्यार करती है, किस तरह से रोई जा रही है, मैं आप डोनों के बीच में नहीं आऊंगी, मैं आपसे शादी नहीं करूंगी फेसे कालू कववा और संद्री कवी एक हो जाते हैं, तो दोस्तों आपको एक कहानी कैसे लगी, हमें कोमेंट करके जरूर बताईए अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है, तो पहले जाकर सस्क्राइब कर लीजिए और लाइक करना ना भोले, हम जो मेहनत करते हैं, आपके लिए नए वीडियो बनाते हैं, उसके लिए लाइक तो बनता है, बाइ बाइ फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ